नाइट मैच इस यकीनन दिल्चस्प होते हैं और दोनों टीमों से आज एक शानदार खेल की अपेक्षा है सब का स्वागत है इस खूप सुरद मैदान में टॉस के लिए यहाँ पर मौजुद है दोनों टीम के कप्तान और मैच रेफरी आपके स्क्रीन पे है दोनों टीमों के खिलाड़ी जो आज मैदान में उतरेंगे स्वागत है आप सब का इस शानदार स्टेडियम में अमपाईज नई गेन के साथ पिछ की तरफ बढ़ते हुए ओपनिंग बैट्सन पिच्च की और बढ़ते हुए तेज गेन बास को लाया गया है बल्ले बास तयार अपनी पहली गेन का सामना करने के लिए ओ बहुती बढ़िया गेन बाजी का प्रतर्शन गेन बास दुआरा बड़े शॉट मारने के पहले बल्ले बास को पिछ पर थोड़ा समय बिताना होगा करारा शौर और पहुचा दिया है ग्राउन के बाहर पूरी तरह नियंतरन में थे बल्ले बास क्या शॉट लगा है फील्डर्स बने दर्शन क्या बड़िया खेला है कॉन्फिडेंश शॉट धीमी गेंद इस पिछ पे अच्छा विकल्प होगा करारा प्रहार बल्ले बास का छे रन के लिए पिछ पे गर्मा गर्मी बल्ले बास और गेंद बास के बीच बहस चल रही है कप्तान को परिस्तिती संभालनी होगी विश्वाज भरा शॉट था ये अच्छी बल्ले बास ही बाल बाल बचे बल्ले बास बहतरीन गेंद बासी बल्ले बास पिछली गेंद पे बड़े अनकमफर्टबल लगे फील्डरों के बीच गैप ढूनने में काम्याब चार रन के लिए साधा रन गेंद बासी और देखा आपने बल्ले बास ने पूरा फाइदा उठाया देखते हैं स्पिनर को इस पिछ पर कितना पर्चेस मिलता है पाउर प्ले की समापती कप्तान आप दो से ज्यादा फील्डर्स थर्टी यार्ट सर्कल के बाहर रख सकते हैं आसानी से खेला एक रन के लिए स्टेडियम दर्शकों से पूरी तरह से भरा हुआ है और क्रिकेट का आनद उठा रहे हैं और ये गेंद हवा में मिल गया हुए किर्फ वह किस तेजी के साथ कैच पकड़ा है खेलाडी ने ऐसा लगा मानो बिजली के रफ्तार है इनके पास काफी निरास लग रहे हैं अगली पारी में कोशिश करेंगे कि ऐसी गलती फिर ना दोरा आए ऐसे कैच इस ना सिर्व आपको मैच जिताते हैं बलकि मुश्किल परिस्तितियों में टीम का मनोबल भी बढ़ाते हैं बल्ले बाजों को अब बाउन्डरीस की आवश्क्ता है ये रन रेट बढ़ाने के लिए बढ़िया बोलिंग बल्ले बाजों को परिशानी में डाल रहे हैं यहाँ पर गेन बाद अच्छी लेह में लग रहे हैं क्या ये विकेट ले पाएंगे चली देखते हैं तकड़ा शौक बल्ले के एक दम पीज से निकली ये गेन पूरी तरह नियंतरन में थे बल्ले बाज अन्ती मोवर्स के लिए विकेट्स को हाथ में रखना बहुत ही इंपोर्टन्ट होगा वाह क्या ख्लीन बाक्स्वेंग छेरन इतना असान नहीं है इस शौट को एक्जेक्यूट करना ये रही पारी की आखरी गेन आपके सामने ओ जबर्दस गेन बाजी ऐसी बोली को खेलना नामुम्किन तो लक्ष हमारे सामने है देखते क्या इस लक्ष को ये बैटिंग टीम पूरा कर सकती है या नहीं ओपनर्स फील्ड में आते हुए दर्शक पूरे जोस से उनका स्वागत करते हुए मिडॉन पे भी फील्डर लगाया गया है सब तैयार इनिंग्स की पहली गेंद के लिए गेंद बाद अपने प्रिफ़र एंड से गेंद बाजी करते हुए गैप में कहला है और रन मिलेंगे इस दिशा में कवर पे फील्डर तैनात लॉंग लेग लग गया है शॉर्ट बॉल की उमीद कर रहे होंगे बले बाज हवा में दे मारा है और या ओ जाना होगा बिना खाता खुले इस विकेट की तलाश थी इने कैप्टन काफी खुश गेंद बाज से पविलिन की और जातु हुए बले बाज बड़े हताश ऐसे कैचिज मुश्किल होते हैं कभी कभी चत्वराई से गेंद बाज ही कर रहे हैं गेंद बाज यह अच्छा शॉर्ट गेंद हमा में लेकिन बाउंडरी की दूसरी तरफ गेंद सीधा बले के बीच से निकली वहाँ चत्वराई के साथ जान बूच के ग्राउंड के सबसे छोटे हिस्से में खेला किसी दूसरे हिस्से में यकीन छे रन नहीं मिलते हैं इस वाफ दियो क्या बड़िया खेला है कॉन्फिडेंट शॉट इसके साथ पाउर प्लेस समाप्त हुआ आसानी से खेला एक रन के लिए कवर पे फील्ड तैनाथ बैतर इन रनिंग बिट्वीन दे विके दोनों बल्ले बाज उनके बीच चौका बैतरी शॉट बल्ले बाज दौरा लेंग काफी जल्दी पिक की वहाँ पर बल्ले बाज ने रन रेट बढ़ाने के लिए थोड़े चांसेज लेने होंगे अब अच्छा शॉट बस सिंगल ही मिलेगा बल्ले बाज धीरच से खेलते हुए काफी संबल कर खेल रहे हैं बल्ले बाज लंबी एनिट खेलना चाहते हैं सिंगल लेकर बल्ले बाज अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे हैं ये रही पारी की आखरी गेन आपके सामने बहुत अच्छे रणिंग बेट्विकेट्स बहतरीन फील्डिंग और बोलिंग का प्रतर्शन हमें देखने मिला यहां पर फील्डिंग टीम ने अपने टोटल को देखते हुए उंदा बोलिंग की कप्तान को दाद देनी पड़ेगी जिस तरह उन्होंने अपने बोलर्स को रोटेट किया ये जीत तो इनी की थी